प्रेरणा dbt ऐप पर हम सत्र 2020-21 के कुल नामांकित छात्रों की डिटेल भर चुके हैं। साथ ही साथ नल जल आपूर्ति की सूचना भी हमारे द्वारा भर दी गई है। और अब एक विशेष कार्य इस ऐप पर करना है, वो है dbt. dbt की फुल फॉर्म होती है डायरेक्ट बेनिफिशियरी ट्रांसफ़र, अर्थात परिषदीय विद्यालयों में पढ़ने वाले बच्चों को जो निःशुल्क सुविधाएँ विभाग द्वारा दी जाती हैं, जैसे स्कूल बैग, स्वेटर, जूता, मोजा आदि, इनका पैसा अब सीधे बच्चों या उनके अभिभावकों के खाते में भेजा जाएगा, जिसके लिए संबंधित के अकाउंट का प्रेरणा dbt ऐप पर वैलिडेशन करना होगा। ये ऐप प्ले स्टोर पर आ चुका है, लेकिन अभी प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है। विभाग द्वारा अकाउंट वैलिडेशन के प्रोसेस का एक यूज़र मैनुअल जारी कर दिया गया है। आप पहले से ही इसे समझकर अपनी तैयारी पूरी कर लीजिए, ताकि जब ऐप प्रॉपरली काम करे तो आप शीघ्र ही इस कार्य को पूर्ण कर लें। देखिए, आपको स्क्रीन पर प्रेरणा dbt ऐप का एक यूज़र मैनुअल दिख रहा होगा। आप इस यूज़र मैनुअल को समझ लीजिए, ताकि भविष्य में जब आप dbt का कार्य करें तो आपको कोई परेशानी न हो। देखिए, इस पीडीएफ में हम आगे की तरफ बढ़ते हैं तो इसमें जो सबसे पहला स्टेप है जो आपको करना है वो ये है कि प्ले स्टोर के सर्च बार में आपको टाइप करना है प्रेरणा dbt. तो जब आप प्रेरणा dbt टाइप करेंगे तो देखिए सर्च फीचर में आपको बहुत सारे ऐप का ऑप्शन मिलेगा। इसमें जो सबसे पहला वाला ऐप है जिस पे लिखा है प्रेरणा dbt ऐप और उसका लोगो भी उसके साथ में प्रदर्शित हो रहा है, आपको इस ऐप को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। और बाय the way, अगर ये ऐप आपके मोबाइल में पहले से है तो पहले आप उसको डिलीट कर लीजिए और फिर आप नया ऐप इंस्टॉल करिए ताकि वो अपडेट के साथ आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो। जब आप ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे तो फिर आपको आगे बढ़ना है। आपके मोबाइल पे ये आइकन शो होगा, आपको इस आइकन पे क्लिक करना है। जब आप इस आइकन पे क्लिक करेंगे तो ये ऐप आपके मोबाइल पे ओपन हो जाएगा। जैसे ये ऐप ओपन होगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा जो लेफ्ट हैंड साइड में आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर प्रेरणा dbt लिखा हुआ है और नीचे लिखा हुआ है कि इंटर मोबाइल नंबर। जब आपने प्रेरणा dbt ऐप पर 2020-21 के छात्रों की संख्या डाली थी और नल जल आपूर्ति की सूचना दर्ज की थी तो उस तरह भी कुछ इस तरह का इंटरफेस आता था। बस आपको करना क्या है कि यहाँ पर आपको अपना जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर एंटर करना है और उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा जो यहाँ पर राइट हैंड साइड में दिखाया गया है। यहाँ पर सबसे पहले आपका मोबाइल नंबर होगा और फिर यहाँ पर आपको एक पिन यहाँ पर क्रिएट करना है। सबसे पहले यहाँ पर लिखा है कि इंटर पिन और फिर कंफर्म पिन। तो आपको 4 डिजिट का यहाँ पर एक पिन जनरेट करना होगा, बनाना होगा। तो वो पिन आपको दोनों वाले सेक्शन में, इंटर पिन में और कंफर्म पिन में आपको डालना होगा और उसके बाद नीचे रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप ये कार्य पूर्ण करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज आएगा। अब देखिए, अब जो अगला पेज आएगा उसमें कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा।
पहले आपको याद होगा जब आप सत्र 2020-21 के छात्रों की संख्या प्रेरणा dbt ऐप पर एंटर कर रहे थे और जब नल जल आपूर्ति की सूचना दर्ज कर रहे थे तो वो दोनों ऑप्शन आपको दिखाई देते थे। लेकिन अब आपको यहाँ पर दो अलग ऑप्शन दिखाई देंगे। इसमें जो पहला वाला ऑप्शन है वो है dbt और जो दूसरा ऑप्शन है वो है verified and drop out report. तो देखिए हम यहाँ पर एक एक करके दोनों ऑप्शंस को क्लियर करेंगे, लेकिन जो इसमें पहला वाला ऑप्शन है dbt, पहले हम इस पर चर्चा कर लेते हैं। तो अब आपको जो अगला स्टेप है वो ये करना है कि आपको जहाँ पर dbt लिखा हुआ है इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा जो सबसे लेफ्ट हैंड साइड में है। अब देखिए जो आपके विद्यालय में कुल कार्यरत शिक्षक हैं उनकी डिटेल आपको इस पेज पर दिखाई देगी। अगर दो अध्यापक है तो दो की, चार है तो चार की। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक ऑप्शन है कि ऐड न्यू टीचर और दूसरा ऑप्शन है कि रिमूव टीचर। कि अगर देखिए इस लिस्ट में ऐसा कोई अध्यापक जो आपके विद्यालय में कार्यरत हो लेकिन वो इस लिस्ट में न दिखाई दे रहा हो तो आप उसको ऐड भी कर सकते हैं। और अगर ऐसा कोई अध्यापक जो किसी वजह से अब आपके विद्यालय पे न हो, रिटायरमेंट हो गया हो, ट्रांसफ़र हो गया हो या कोई अन्य कारण हो, लेकिन उसका नाम आपको इस लिस्ट में दिख रहा है और आप उसको हटाना चाहते हैं तो आप उसको रिमूव टीचर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रिमूव कर सकते हैं। चलिए पहले हम रिमूव के बारे में बताते हैं। तो देखिए आप इस लिस्ट को चेक कर लीजिए, अगर ऐसा कोई टीचर है जो आपके विद्यालय में नहीं है और आप उसको हटाना चाहते हैं तो आप रिमूव टीचर वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए। जैसे आप रिमूव टीचर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा और यहाँ पर लिखा होगा कि क्या आप अध्यापक को हटाना चाहते हैं। तो अगर आप टीचर को हटाना चाहते हैं तो आपको हाँ पे क्लिक करना है और नहीं हटाना चाहते हैं तो आपको नहीं पे क्लिक करना है। फिलहाल हमें टीचर को हटाना है तो हम हाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे आप हाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया इंटरफेस आएगा। यहाँ पर लिखा है कि रिमूव रीज़न और उसके सामने एक सेलेक्ट का बॉक्स होगा, आपको सेलेक्ट पे क्लिक करना होगा। अब जो भी रीज़न है जिसकी वजह से आप टीचर को हटा रहे हैं वो रीज़न आपको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। इसमें कुछ ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, रिटायरमेंट, ट्रांसफ़र, डेथ और सस्पेंडेड, यानी कि जो भी अप्रोप्रिएट ऑप्शन होगा आपको उसको क्लिक करना है और उसके बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। जैसे आप ओके पे क्लिक करेंगे वो संबंधित लिस्ट से रिमूव हो जाएगी। चलिए ये तो बात हो गई कि अगर आपको किसी टीचर की डिटेल को रिमूव करना है तो आप कैसे करेंगे। अब अगर आप किसी टीचर को ऐड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ऐड न्यू टीचर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। इसमें सबसे पहले आपको टीचर का नाम भरना होगा, टीचर का डेजिग्नेशन भरना होगा, टीचर का मोबाइल नंबर भरना होगा, टीचर का E H R M S code यानी कि मानव संपदा कोड आपको यहाँ पर एंटर करना होगा और लास्ट में आपको ऐड टीचर पे क्लिक करना होगा। जैसे आप ऐड टीचर पे क्लिक करेंगे संबंधित टीचर की जो डिटेल है वो इस लिस्ट में आ जाएगी। जैसे आप नए टीचर की डिटेल को ऐड करेंगे तो उस टीचर की जो डिटेल है वो आपको इस लिस्ट में शो होने लगेगी। आपको करना क्या है उसके बाद कि यहाँ पर एक नीचे एक चेक बॉक्स है, यहाँ पर लिखा है कि उपरोक्त दिए गए अध्यापकों का विवरण सत्यापित कर लिया गया है, यानी कि जो अध्यापकों का विवरण है वो भी आपको सत्यापित करना है। तो आपको इस चेक बॉक्स पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, एक नया इंटरफेस आपके सामने आएगा। अब यहाँ पर जो स्टूडेंट्स की डिटेल है वो पेज आपको शो होगा। यहाँ पर लिखा है कि डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन सेशन लिखा है 2021-22 टोटल एनरोलमेंट। आपके विद्यालय में जो टोटल एनरोलमेंट है बच्चों का वो यहाँ पर दिखाई देने लगेगा। उसके नीचे यहाँ पर लिखा है कि total student verified by teacher, कि टीचर के द्वारा कितने स्टूडेंट्स का वेरिफिकेशन हो चुका है। तो सबसे पहले जब आप इस ऐप पर कार्य करेंगे तो वो जीरो शो होगा और यहाँ पर रिमेनिंग स्टेटस में जो टोटल एनरोलमेंट है बच्चों का वही संख्या यहाँ पर प्रदर्शित होगी। इसके नीचे लिखा है कि यदि आपके विद्यालय में सत्र 2021-22 के अंतर्गत छात्र ऑब्लिक छात्रा नीचे दी गई सूची में प्रदर्शित नहीं हो रहे हैं तो प्रेरणा पोर्टल पर छात्र छात्राओं का विवरण जोड़ें। ध्यान से सुनिएगा इस बात को। ये देखिए, आप इस पूरी लिस्ट को चेक कर लीजिएगा, ये बच्चों की डिटेल है। यहाँ पर जो 110 बच्चे हैं उन सभी बच्चों की डिटेल आपको नीचे दिखेगी। बाय the way आपके विद्यालय में 110 नहीं 115 बच्चे हैं, यानी कि 5 बच्चे अभी भी छूटे हैं जो इस लिस्ट में नहीं है। तो उसके लिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शन है कि आपको प्रेरणा पोर्टल पर जाकर जहाँ पर आपने बच्चों को खाद्यान्न और कन्वर्जन कॉस्ट वितरण करने संबंधी सूचनाओं को दर्ज किया था, जहाँ पर आप छात्रों का नया एनरोलमेंट करते थे, वहाँ पर जाकर उन बाकी बच्चों का आपको पहले एनरोलमेंट करना होगा। वो करने के बाद फिर आपको इस ऐप पर आना होगा, तब आपको पूरी संख्या यहाँ पर प्रदर्शित होगी। जैसे यहाँ पर हमने एग्जांपल 115 का दिया, अभी तो फिलहाल 110 शो हो रहे हैं, लेकिन जब आप 5 बच्चों का प्रेरणा पोर्टल पर एनरोलमेंट कर देंगे तो आपको यहाँ पर 115 शो होने लगेगा। तो ये कार्य आपको करना है। अब उसके बाद क्या करना है कि जब सारे बच्चे आपको 115 बच्चे आपको सारे दिखाई देने लगेंगे तो जो जो बच्चा आपके विद्यालय में है उसके लिए आपको यहाँ पर वेरीफाई पे क्लिक करना है। एक एक करके सबको आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। और बाय the way इनमें ऐसा कोई बच्चा है, अब ये भी तो हो सकता है कि यहाँ पर 110 शो हो रहा है टोटल एनरोलमेंट, लेकिन अगर आपके विद्यालय में 109 ही बच्चे हों, यानी कि एक कम हो, तो उस केस में आपको ये चेक करना होगा कि वो कौन सा बच्चा है कि जो अब आपके विद्यालय में नहीं है लेकिन इस लिस्ट में है, तो आपको उसको हटाना होगा। हटाने के लिए आपको यहाँ पर एक ड्रॉप आउट का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस ड्रॉप आउट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसे आप ड्रॉप आउट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे वो बच्चा इस लिस्ट से हट जाएगा और यहाँ पर जो टोटल एनरोलमेंट है उसकी जो संख्या होगी वो 109 आ जाएगी। तो आप दोनों बातों को समझ गए होंगे। उसके बाद आपने जितने बच्चों को वेरीफाई किया, यानी कि यहाँ पर जो वेरीफाई वाला जो ऑप्शन है इसको क्लिक किया है, अगर आपने सारे बच्चों का क्लिक कर दिया है तो अब आपको यहाँ पर ग्रीन कलर से शो होगा स्टूडेंट वेरीफाइड। सारे बच्चों का, जितने बच्चों का आपने वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है वहाँ पर आपको ग्रीन कलर से लिखा हुआ दिखेगा कि स्टूडेंट वेरीफाइड। अब जो आपको पहला वाला, सबसे पहला वाला इंटरफेस था dbt और वेरीफाइड ड्रॉप आउट रिपोर्ट, आपको यहाँ पर आ जाना है। फिर आपको यहाँ पर dbt वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब आप dbt वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अब एक नया इंटरफेस आपके सामने आएगा और इस पे लिखा है कि जिस कक्षा के बच्चों के अभिभावकों का डाटा dbt हेतु भरा एवं प्रमाणित किया जाना है उस कक्षा का चयन करें। आप एक से अधिक कक्षा का चयन भी कर सकते हैं। देखिए, आप अपने विद्यालय में जितने भी शिक्षक हैं उनको क्लास वाइज बांट दीजिए कि आप किस कक्षा का करेंगे, आप किस कक्षा का करेंगे। जो वैलिडेशन वाला प्रोसेस है, dbt वाला काम है, वो कौन अध्यापक किस कक्षा का करेगा।
उस कक्षा के हिसाब से आप चुनाव कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्लास वाला ऑप्शन है, फिर स्टूडेंट का है, फिर अलॉटमेंट है, फिर टीचर है। तो आपको करना क्या होगा, आप जिस भी कक्षा का dbt वाला काम करना चाहते हैं उस कक्षा के ठीक पहले जो चेक बॉक्स है आपको वहाँ पे क्लिक करना होगा। और अगर आप सारी कक्षाओं को लेना चाहते हैं तो यहाँ सेलेक्ट ऑल के पहले जो चेक बॉक्स है आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो आप जो चाहते हैं, अगर आप एक कक्षा करना चाहते हैं तो एक कक्षा का और सबका करना चाहते हैं तो उसके अकॉर्डिंग आप चेक बॉक्स पे क्लिक कर लीजिए और उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आपने नेक्स्ट पे क्लिक किया आपके सामने एक नया पेज आएगा और इस पेज के बारे में आप लोग समझ लीजिए कि नेक्स्ट बटन पर क्लिक करने के बाद आपको यह डैशबोर्ड प्रदर्शित होगा, जिसमें आपको छात्र छात्राओं के अभिभावकों के आधार सत्यापन व अन्य रिपोर्ट को देखा जा सकता है। इसमें देखिए आपको कुछ आइकन्स दिख रहे होंगे, इन आइकन्स का क्या मतलब है। अब आपको यहीं पर सारा कार्य करना है, मेन काम अब आपका यहीं पर स्टार्ट हो जाता है, यानी कि अकाउंट वैलिडेशन वाला। इसमें जो सबसे पहला वाला आइकन है, जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर लिखा है कि छात्रवार अभिभावकों का आधार सत्यापन व उनके बैंक खाता संख्या को जानकारी भरने हेतु यहाँ क्लिक करें। यानी कि बच्चों के अभिभावकों का आधार का सत्यापन और जो बैंक की डिटेल भरनी है वो हमको यहाँ पर करना है। यहाँ पर जो दूसरा आइकन दिख रहा है इसका मतलब क्या है कि सत्यापन के उपरांत प्रमाणित व सत्यापन पूर्ण न हो पाने के कारण अप्रमाणित छात्रों का विवरण देखने हेतु यहाँ पर क्लिक करें। देखिए मैं इसको जूम करके आपको बताता हूँ कि जितने छात्रों को आप प्रमाणित कर लेंगे वो इस आइकन पे क्लिक करने पे आपको पता चलेगा, और जितने छात्र प्रमाणित नहीं हो पाए हैं उनको आप इस आइकन पे क्लिक करेंगे तो आपको पता चलेगा। वैसे भी जितने छात्र प्रमाणित हो जाएंगे उनकी संख्या आपको देखिए यहाँ पर एक गोल आकृति है, उसके बीच में एक संख्या एक लिखी हुई है, तो आप जितने प्रमाणित करेंगे उतनी संख्या यहाँ पर प्रदर्शित होगी और जितने बच्चे अप्रमाणित होंगे उनकी संख्या यहाँ पर प्रदर्शित होगी। उसके बाद देखिए नीचे भी दो आइकन है, इन आइकन का मतलब क्या है वो भी आप समझ लीजिए। यहाँ पर लिखा है कि शिक्षक के द्वारा बीईओ को भेजे गए प्रमाणित छात्र ऑब्लिक छात्राओं का विवरण व बीईओ द्वारा अस्वीकृत छात्र छात्राओं की लिस्ट देखने हेतु यहाँ पर क्लिक करें। जब आप बच्चों को सत्यापित कर लेंगे तो वो ऑटोमेटिकली आपके खंड शिक्षा अधिकारी कार्यालय के पोर्टल पर चला जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कि बीईओ को भेजे गए प्रमाणित छात्र, आपको इस आइकन पे क्लिक करने पे पता चलेगा। और यहाँ पर जो दूसरा आइकन है कि बीईओ द्वारा वापस भेजे गए छात्र, कि अगर किसी छात्र के डिटेल में कोई गलती है तो उनकी डिटेल बीईओ कार्यालय से आपके पोर्टल पर वापस भेजा जाएगा, वो आपको इस आइकन पे क्लिक करने पे पता चलेगा और फिर जो भी गलती होगी आप उसको दोबारा से सही कर लेंगे। उसके बाद लास्ट में भी दो आइकन है, देखिए इसका क्या मतलब है आप समझ लीजिए कि पीएफएमएस पोर्टल द्वारा बैंक खाता ऑब्लिक आधार लिंकेज रिपोर्ट की लिस्ट देखने हेतु तो यहाँ क्लिक करें। देखिए ये जो अकाउंट वैलिडेशन का काम हो रहा है एक नए पोर्टल पे हो रहा है और उस पोर्टल का नाम है पीएफएमएस पोर्टल। तो जिनका बैंक खाता आधार के साथ लिंक है उन सभी चीज़ों की रिपोर्ट देखने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। चलिए मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पर लिखा है कि पीएफएमएस बैंक खाता सीडिंग ऑब्लिक भुगतान रिपोर्ट और इसके बाद लिखा है कि सर्वर पर भेजे गए डाटा रिपोर्ट, कि जितने स्टूडेंट्स का आपने वेरिफिकेशन किया है उसमें से कितने लोगों की जो डिटेल है वो सर्वर पर भेजी गई है, इसकी डिटेल आप यहाँ पर से चेक कर सकते हैं।
तो देखिए, अब आपको सबसे पहला वाला जो लिंक है कि छात्रवार अभिभावकों का आधार सत्यापन व उनके बैंक खाता संख्या को जानकारी भरने हेतु यहाँ पर क्लिक करें। इस पहले वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर क्या लिखा है कि छात्र छात्रा के अभिभावकों का आधार सत्यापन करने हेतु विवरण भरे पे क्लिक करें। तो देखिए, हर स्टूडेंट के सामने आपको विवरण भरे का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर आपने क्लिक किया, उस स्टूडेंट की डिटेल का पेज खुल के आएगा और यहाँ पर आपको बच्चे की सारी डिटेल भरनी है। यहाँ पर लिखा है कि इस स्क्रीन पर प्रदर्शित चयनित छात्र ऑब्लिक छात्रा का प्रेरणा पोर्टल पर अंकित पूर्ण विवरण प्रदर्शित होता है। इसमें अतिरिक्त पूछी गई जानकारी को बहुत ध्यानपूर्वक भरें कि प्रेरणा पोर्टल पर जब आपने बच्चे का रजिस्ट्रेशन किया था तो उस बच्चे से संबंधित आपने जितनी भी सूचनाएँ भरी थी वो सारी यहाँ पर आपको दिखाई देंगी, उसके अलावा भी दिखाई देंगी। तो वो जो उसके अतिरिक्त सूचनाएँ होंगी वो आपको बहुत ध्यान से भरना पड़ेगा। यहाँ पर लिखा है कि यदि आपको छात्र छात्रा की किसी भी जानकारी में कोई बदलाव करना है तो इस अनुभाग के अंत में पूछे गए प्रश्न को यस करते हुए बदलाव की जानकारी वाली फील्ड के आगे सही जानकारी भरें। देखिए, आपने सारी डिटेल भर दी और अगर आपको लगता है कि कोई डिटेल इसमें से गलत हो गई तो आप यहाँ पर देखिए, यदि छात्र से संबंधित जानकारी में कोई त्रुटि हो तो उसको सही करने के लिए यहाँ पर चेक करें। तो आपको यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर आप वो डिटेल यहाँ पर सही कर सकते हैं। उसके बाद एक नेक्स्ट पेज आएगा, यहाँ पर आपको गार्जियन की डिटेल भरनी है। तो उससे पहले देखिए, मैं आपको बता देता हूँ, आप पढ़ लीजिएगा। आपको ये जो चेक बॉक्स है जहाँ पर एक्सेप्ट लिखा हुआ है, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। उसके बाद रिलेशन विद गार्जियन कि बच्चे का उस गार्जियन के साथ में क्या रिलेशन है जिसका अकाउंट लगाया गया है। फिर यहाँ पर गार्जियन का आधार नंबर, फिर यहाँ पर गार्जियन का नेम, फिर उनका जेंडर और फिर गार्जियन का मोबाइल नंबर, ये सारी चीज़ें भर के और फिर यहाँ पर click here to verify Aadhaar click करना होगा। अब यहाँ पर देखिए कुछ आधार कार्ड स्कैन स्कैन करने की बात कही गई है, तो आप मैनुअली भी अगर आधार नंबर यहाँ पर टाइप कर देंगे भी ये पेज इजीली भर जाएगा। तो आप लोग मैनुअली ही भर लीजिएगा, स्कैन में प्रॉब्लम आएगी तो आप यहाँ पर मैनुअली भर सकते हैं। वैसे भी यहाँ पर आधार स्कैन करने के लिए कहा गया है और उसका ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिख रहा है। जब ये ऐप काम करने लगेगा तो अगर वहाँ पर आपको ऐसा ऑप्शन दिखता है कि आधार कार्ड स्कैन हो जाए तो आप स्कैन भी कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर click here to verify Aadhaar पे क्लिक करेंगे, एक नया पेज आएगा और यहाँ पर आपको बैंक की इन्फॉर्मेशन भरनी है। सबसे पहले अभिभावक ने जो भी अपना अकाउंट डिटेल दिया उसका, उसके बैंक का जो आईएफएससी कोड है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। बैंक का नाम, ब्रांच का नाम, बैंक का address, account number, confirm account number, यानी कि आपको अकाउंट नंबर दो बार यहाँ पर एंटर करना है। और देखिए यहाँ पर एक आपको सुविधा दी गई है कि आपको सिर्फ आईएफएससी कोड व उसका बैंक खाता संख्या भरना है। ये केवल आप आईएफएससी कोड और अकाउंट नंबर भरिएगा, बाकी बैंक का नेम, ब्रांच का नाम, ब्रांच का जो एड्रेस है वो सारी चीज़ें यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल हो जाएंगी। आपको सभी फील्ड को भरना जरूरी नहीं है। ये सारी चीज़ें भरने के बाद आपको अपडेट एंड सेव पे क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप अपडेट एंड सेव पे क्लिक करेंगे तो जिस भी स्टूडेंट की डिटेल आप भर रहे हैं उसकी सारी डिटेल कंप्लीट हो जाएंगी। उसके बाद जो नेक्स्ट पेज आएगा तो आपको याद होगा कि जहां पर यहाँ पर प्रमाणित करे लिखा हुआ है वहां पर पहले ग्रीन कलर से विवरण भरे लिखा हुआ था, जैसा कि आप नीचे देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है कि छात्र के अभिभावक का आधार सत्यापन व बैंक खाता की जानकारी भरने के उपरांत आपको पुनः इस अनुभाग में कर चयनित छात्र छात्रा के आगे वेरीफाई बटन को क्लिक करते हुए प्रमाणित किया जाना है। तो आपको फिर से ये जो ब्लैक कलर से प्रमाणित करें लिखा हुआ है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो इस तरह से बच्चा प्रमाणित हो जाएगा और उस बच्चे की जो डिटेल, जिन जिन बच्चों का आप प्रमाणित करेंगे उन सब की डिटेल बीईओ के पोर्टल पे चली जाएगी और फिर वहाँ से वेरिफिकेशन स्टार्ट होगा। तो एक एक करके आपने जैसे पहले बच्चे का किया, वैसे आपके विद्यालय में जितने भी नामांकित बच्चे हैं इस ग्रीन कलर के ऑप्शन में विवरण भरे पे क्लिक करके आप सारी डिटेल भर दीजिए। तो जब आप सभी बच्चों की डिटेल को फिल कर देंगे तो आपका कार्य पूर्ण हो जाएगा। बस आपसे सजेशन है कि जब आपने बच्चों को खाद्यान्न और कन्वर्जन कॉस्ट प्रेरणा पोर्टल के माध्यम से दिया होगा तो आपको उस समय जानकारी प्राप्त हो गई होगी कि किन बच्चों के अकाउंट में पैसा नहीं गया है। तो आप उन बच्चों से संबंधित अभिभावकों से पूछ लीजिए कि उनके अकाउंट से संबंधित क्या परेशानी चल रही है, क्या उनका आधार लिंक नहीं है या उन्होंने काफ़ी टाइम से केवाईसी जमा नहीं की है। तो अगर ऐसा कोई इशू है तो वो जल्द से जल्द उसे ठीक करवा लें। एक चीज़ का आप और विशेष ध्यान दीजिएगा कि जब आप अभिभावक की आधार संख्या और आधार पर अभिभावक का जो नाम है वो लिखेंगे तो उस समय बड़ी सावधानी बरतिएगा। आधार में एग्जैक्टली जैसा नाम है, जैसा स्पेस दिया गया है, कौन से लेटर यूज़ किए गए हैं, कौन सी स्पेलिंग है, वो सभी चीज़ें आप एज it भरिएगा जैसा कि आधार कार्ड में लिखा है। तो मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से dbt से संबंधित जो भी जानकारी मैंने आपको दी वो आपको अच्छे ढंग से समझ में आ गई होगी। dbt का प्रोसेस शुरू होने से पहले भी जानकारियाँ आपको दी गई, आप उसे दुरुस्त कर लीजिए ताकि जब dbt का कार्य शुरू हो तो आपको कोई परेशानी न हो। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।